लोग खुद को ठंड से बच्छाने के लिए क्या क्या नहीं करते वार्मर पहनते हैं, जैकेट पहनते हैं और सौक्स भी पहनते हैं फिलाल हर तरह के कपड़े पहनने की कोशिश करते हैं जिससे उनकी ठंड रुप जाए हलागे रात के समय में खुद को गर्म और अरामदायक रखने के लिए बहुत से लोग बेट पर सौक्स पहन कर सो जाते हैं लेकिन क्या ये सेफ है, क्या ऐसा करना आपके लिए हेल्दी है हेल्स एक्सपर्स की माने तो सौक्स पहनना पूरी तरह से नॉर्मल है और बहतर नीन पर ये हेल्प भी करता है क्यूंकि ठंड में अकसर ऐसा होता है कि जो बलड सरुकलेशन है वो लोग हो जाता है ऐसे में रात के समय में सौक्स पहनने में कोई भी बुराई नहीं है अगर आप नहीं भी पहनते हैं तो ये भी बहुत नॉर्मल है दरसल लोग अकसर इस बास से कन्फ्यूज रहते हैं कि क्या ठंड के समय में रात में सौक्स पहन कर सोएं या फिर ना सोएं बड़े मुज़ूर कहते हैं कि रात में मोजे पहन कर नहीं सोना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से सिर पर गर्मी पढ़ जाती है लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है अपने पैरों को गरम और सेफ रखने के लिए सर्दियों के दौरान अब रात में सौक्स पहन सकते हैं और ये अच्छा भी है महिलाओं के लिए जादा अच्छा इसलिए है क्योंकि महिलाओं की खेल्स ठंड में फट जाती है ये फटी एडियों में भी सुधार लाता है और बलड सर्कुलेशन बढ़ाने का काम करता है अगर रात में मोजे पहनने के फाइदों के बारे में बात करें खासकर की सर्दियों में जब हम रजाईयां कंबन ओड लेते हैं और पैर फिर भी नहीं गरम होता तो पूरे शरीर में ठंड का एसास भी होता है ऐसे में मोजे पहनने से आपकी शरीर को गरमाहट मिलती है अगर आप रात में सोते समय सौक्स पहनते हैं तो यह आपके पैरों को सूफने या रूखी तवचा होने से बचवाता है बिस्तर पर मोजे पहन कर सूने से आपका ब्लड सर्कुलेशन काफी अच्छा होता है और फटी एडियों को ठीप करता है इस वीडियो में फिलाल इतना ही ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए चानल से जुड़े रहें और बोल्ड स्काई को सब्सक्राइब करना न भूले